हेलो गाई दिस आडी सिंग और आज का हमारे टॉपिक है हाउ टू मिनिमाइज रिस्क इन बाइनरी ओप्शन तो इसके अपर मैं पहले भी बता चुका हूं लेकिन फिर भी लोग जो हार रहे हैं उनको जो है थोड़ा सा और डिटेल में जो है या फिर रिवाइस कराने के लि तो उनको और कोई काम मुझे लगता नहीं है और लाइफ में या रोड़े आए ना आए बट इनके जासे बहन के बहुत मिलते है और मैं सच कहा रहा हूं जिस दिन इन में से एक मेरे हत्ते चड़ गया ना कसम से बता रहा हूं बेटा जिस डॉक्टर के पास जाओगे ना व भाई बहुत बिहानक तरीके से तोड़ने वालों में तो अब वीडियो स्टार्ट करते हैं यह अभी अभी एक भाई का यार मैसेज आया उन्होंने मुझे पूछी यह बात पूछी कि भाई मैं जो हार रहा हूं तो यार मैं क्या करूं तो आज मैसेज आया आज OTC साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा ट्रेड लाइन से आ रहे हैं और यह जो है मार्टिन गिल के सेट अप पे खेर रहे थे तो भाई पहला मेरा आंसर है OTC में आपको कभी नहीं खेरना यह देखो यह मेरा अकाउंट है मेरी लास्ट ट्रेडिंग कब हुई थी मेरी लास् OTC मार्किट है और भाईया मैंने आज सुबा से देखा भी नहीं है और मैं जो है अब मंडे को देखने वाला हूं अपना अकाउंट तो पहला सबसे जरूरी जो है भाईया आपको OTC मार्किट में नहीं खेरना है यह आप लिखके रख लिजए कुछ भी हो जाए Saturday Sunday छुपत हैं दूसरा मैं कहना चाहूंगा कि यार मैं पहले ही बता चुका हूं आप जो है एक मिनिट से हट जाएं और पांच मिनिट की कैंडल को एनलाइस करें और पांच मिनिट की एकस्पाईरी रख यह हमारा दूसरा अंसर है मेरा दूसरा अंसर है कि आपको जो है पांच मिनिट में एक चीज ज़्यान रखो कि आपको लो वाल्यूम मार्केट में नहीं खेलْना अगर आप लोग और एक डारिक्शन में चलती चली जाएंगी और जो आप छोटी चोटी अब देखता ओं मैं लो वाल्यूम मार्केट अगर मैं दिखा पाए ऐसे रहा नो गोट मार्केट तो यहांपर तो अभी नहीं है यह जैसे कि इसको कह सकते यह एक यह भी फिर भी ठीक है लेकिन लो गॉल्यूम है ज्यादा इसमें मॉमेंट नहीं है कnai अब जो यह वाली केंडल फिर भी ठीक है उसके बाद चोती चोटी-छोटी चोटी-चोटी केंडल जो बन रही है चोटी-केंडल्स पर नहीं खेलना जब आप पहली बाद तो अगर आप पाँच मिनट पे खेल रहे हो तो यार कि आरने के चांसेस आपके बहुत कम हो जाएंगे अगर फिर फिर भी पाँच मिनट पे भी अगर आप देखो इतली इतनी candles पर अगर आप खेल रहे हो यह चोटी चोटी candles है यह low volume market है यहाँ पर movement नहीं हो रहा है यहाँ से लेकर और यहाँ तक जो है low volume market में trend रहा है यहाँ से यहाँ तक यह low volume में रहा है तो इसमें जो है बहुत मुश्किल हो जाता है एक direction में अगर इसने पकड़ लिया low volume है तो यह एक direction में ही चलता जा सकता है अगर आप martingale के setup पे खेरो तो यहाँ पर आपको wait करना है जब तक powerful candle नहीं बनेगी आपको trade नहीं करनी जैसे powerful candles बननी start हुई जैसे अब यह बनी low volume market पे हटते के साथ यह powerful candle बनी ugly candle reverse उसके बाद यह देखिए यह powerful candle बनी ugly candle reverse यह powerful candle है low volume market से हटके यह powerful candle है ugly candle reverse तो आपको जो है low volume market में आपको बिल्कुल नहीं खेलना है तो यह तीन बाते आप note कर लीजे बाकी जो है मैं पहले भी इसके ओपर वीडियो बना चुका हूँ और एक setup पे खेलना है setup के अंदर यह तीन चीजे आपको implement कर लेनी है अगर आप यह जो है अब्दुल भाई जो है यह tournament खेले तो tournament में भाई मैं बताओं तो risk लेना पड़ता है आपको tournament में risk लेना पड़ेगा आपको martin gail खेलना पड़ेगा बिना martin gail के आप tournament win नहीं कर पाओंगे बहुत मुश्किल हो जाता है या तो आपको बड़ी lot माननी पड़ेगी बड़ी trade बड़े amount की trade माननी पड़ेगी या फिर जो है आप martin gail के setup आपको खेलना ही पड़ेगा अगर आपको टूनामेंट जीता आप 3% खेल सकते हो बिना martin gail के setup के बहुत इजली हो जाता बड़ टूनामेंट में आपको रिस्क लेना ही पड़ेगा विकॉस आपको अकाउंट जो है अपना पड़ेग Äंग इंप्लीमेंट कर लो आपको एक म्नेट की के अंडलं पर नहीं खेलना है और अगर आप खेल भी रहे हो यह फिर भी अगर आप नहीं मानते हो तो पो सब्सक्राप कि अगर आप खिलना चाहते हो तो खेल सकते हो लॉवल्यू मार्केट में नहीं केलना और जो है ओटी- весьर ज़रूरी जो है ओटी-ची में नहीं केलना ओटी-ची bend में यह घूए अगर आप ट्रेट करोगे तो यह 4ники 35-35 कंडल्ण भी बना सकता है अगर आप martin gill के setup पे भी खेर रहे हो तब भी जो है यह 50 ट्रेट भी जो है line से बना सकता है आपको हराने के लिए से और इनके साथ यही हुआ इनके साथ यह martin gill का setup खेरे थे तो आप देख सकते हैं 10 डॉलर से इनके स्टार्ट किया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस केंडल्स कितने प्यार से बनाई होगी विकॉस यहां तक तो चलता है उसके बाद जैसे यह amount बढ़ता है यह OTC मार्केट में आपको जीतने नहीं देगा छोटे amount पर एक बार के लिए जीतने देदे बड़ बड़े amount पर आपको कभी नहीं जीतने देगा मैंने जो है एक बार दस रीबाय मारे थे मुझे आज भी याद है मैं मंधिली टूनामेंट में एक बार OTC मार्केट में एंटर हो गया था तो मैंने उस टाइम पर दस रीबाय मारे थे मुझे दस में से एक भी नहीं जीतने दिया था और मैं पांच-पांच मिनिट के एक स्पाइडी भी खेला था तो मैं उसी दिन समझ गया था कि यह जो है मार्केट को अपने हिसाब से चलाता है दस ओटीम लाइन से आना बहुत बड़ी बात है विकॉस मैं जानता हूं कौन सा सपोर्ट है कौन सा रेजिस्टेंस है बाट उसके बाद भी जो है मार्केट जो है उसको सपोर्ट नहीं कर रही था तो ओटीसी मार्केट में आपको नहीं खेलना है रिस्टी में ऑर च्छोड़ के बाईक है और उसके उपर जो रूले बस अप्लाइए कर लिजया आपका जो रिस्ट है वह बहुत कम हो जाएगा और र और एंगर आपको कोई सग्सक्छन में पूछ सकते हैं और आप 28 कोई दिक्कत है या आप परसनल सेउंचन चहिए तो मेरा क्मेर ले सकते हैं छलिए मिलते हैं लगली वीडियो में झाल झाल झाल